हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? डियर स्टूडेंट्स, आज हम john milton की बायोग्राफी और उनका इंग्लिश लिटरेचर में क्या योगदान है इस पर चर्चा करेंगे। तो शुरुआत करते हैं, पहले इनकी बायोग्राफी की बात करते हैं। तो दोस्तों, इनका पूरा नाम था john milton. इनका जन्म 9 दिसंबर 1608 में हुआ था। इनका जन्म स्थान Bread Street, Chermside, London, England में हुआ था। और इनकी मृत्यु दोस्तों 8 नवंबर 1674 में 65 वर्ष की आयु में बनहिल, लंदन, इंग्लैंड में हुआ था। तो ये था एक short introduction about John Milton. अब इनके फादर के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, इनके फादर का नाम john milton था, अर्थात john milton जो पोएट थे, उनका भी राइटर थे, उनका भी नाम john milton था। उनके फादर का भी नाम john milton था। माता साराह मिल्टन था और इनकी पत्नी का नाम, तीन शादियां की थी इन्होंने, जिसे <clears throat> शुरुआत में पहली थी मैरी पॉवेल 1642 टू 1652 तक। इसके बाद कैथरीन वुडकॉक, जिनसे इनकी शादी 1656 में होती है और ये 1668 तक चलती है। इसके बाद फिर एलिजाबेथ मेंशल से इनकी शादी होती है 1663 में और इनकी मृत्यु जो है 1674 में हो जाती है। तो ये था एक छोटा सा introduction about his father, mother and wife. अब इनके बच्चों के बारे में बात करें दोस्तों, तो इनके बच्चे थे, पहला जिसे नाम आता है एनी, फिर है मैरी, जॉन, डेबोरा और कैथरीन मिल्टन। इस प्रकार से इनकी चार बच्चे, इनके चार बच्चे थे। शिक्षा की बात करें दोस्तों, तो क्राइस्ट कॉलेज कैम्ब्रिज से इन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई की थी और ये इनकी राष्ट्रीयता जो है वो ब्रिटिश है। धर्म क्या था इनका? प्रोटेस्टेंट ईसाई धर्म था। अब चलिए john milton की <clears throat> बायोग्राफी शुरुआत से समझते हैं। तो प्यारे बच्चों, john milton का जन्म 9 दिसंबर 1608 को Bread Street, Chermside, London, England में हुआ था। और john milton ने सेंट पॉल स्कूल से अपनी प्राइमरी एजुकेशन की पढ़ाई शुरू की थी और अपने जीवन काल में ही उन्होंने लैटिन, ग्रीक, इटा-, इटाली, इटालवी या इटाली, हिब्रू, फ्रेंच और स्पेनिश जैसी कई भाषाएं सीख, सीख ली थी। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, इनके बारे में 1625 में मिल्टन ने क्राइस्ट कॉलेज कैम्ब्रिज में दाखिला लिया था और 1629 में उन्होंने बीए के साथ स्नातक की उपाधि प्राप्त की थी। 3 जुलाई 1632 को उन्होंने उसी कॉलेज से मास्टर ऑफ आर्ट्स डिग्री भी प्राप्त की थी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कैम्ब्रिज के बाद मिल्टन ने बकिंघम शायर में अपने परिवार के साथ रहे और स्वतंत्र रूप से अध्ययन करने में वहाँ पर उन्होंने छः साल बिता दिए थे। इसके बाद फिर और दोस्तों इसी दौरान उन्होंने on the morning of Christ nativity ये एक अपनी रचना लिखी थी और साथ ही साथ उन्होंने ऑन शेक्सपियर, देखिए कुछ प्रमुख रचनाएँ हैं वो भी हम साथ में चर्चा कर लेते हैं। जब वे अपने परिवार के साथ बकिंग बकिंघम शहर में अपने परिवार के साथ रह रहे थे, वहाँ उन्होंने छः साल बिताए थे। उसी दौरान उन्होंने on the morning of Christ nativity लिखी थी, साथ ही साथ ऑन शेक्सपियर लिखा था, एल एलेग्रो लिखा था और आइल पेंसरेसो और साथ ही साथ लेसिडस लिखा था, जो डूबने वाले अपने दो मित्रों को याद करके उन्होंने एक शोक गीत लिखा था जिसका नाम था लुसिडस। और दोस्तों 1642 में जब वह 34 वर्ष के थे तब उन्होंने 17 वर्षीय मैरी पॉवेल से शादी की थी। दोनों कई वर्षों के लिए बाद में अलग हो गए और उस दौरान मिल्टन ने तलाक की उपलब्धता की वकालत करने वाले प्रकाशकों का एक श्रृंखला जिसका नाम था द डाइवोर्स ट्रैक्ट्स लिखी थी। महत्वपूर्ण है, देखिए याद रखिएगा, द डिवोर्स ट्रैक्ट्स लिखी थी। सोलह सौ बावन में मैरी की मृत्यु से पहले दंपति फिर से मिले और मैरी ने चार बच्चों को जन्म दिया था। इसके बाद दोस्तों सोलह सौ छप्पन में उन्होंने कैथरीन वुडकॉक से शादी की थी, लेकिन सोलह सौ अट्ठावन में उसकी भी मृत्यु हो जाती है। सोलह सौ उनसठ के अंत में चार्ल्स प्रथम के पतन और राष्ट्रमंडल के उदय में उनकी भूमिका के कारण मिल्टन को जेल जाना पड़ा और उन्हें जल्द ही वहाँ से रिहा भी कर दिया गया, शायद शक्तिशाली समर्थकों के प्रभाव के कारण उनको वहाँ से रिहा कर दिया गया। जेल से रिहा होने के बाद मिल्टन ने एलिजाबेथ मिंसुल से शादी की थी। सोलह सौ सड़सठ में उन्होंने पैराडाइज लॉस्ट को दस खंडों में प्रकाशित किया था, जो कि सबसे महत्वपूर्ण रचनाओं में से एक है उनकी। और दोस्तों इसे उनकी सबसे बड़ी कृति और अंग्रेजी में लिखी गई सबसे बड़े महाकाव्य के रूप में जाना जाता है। पैराडाइज लॉस्ट का एक संशोधित बारह खंड संस्करण सोलह सौ चौहत्तर में पुनः प्रकाशित किया गया था।
और आगे बात कर लें अगर हम लोग उनके उल्लेखनीय कार्यों को। हम्म john milton का पैंसठ वर्ष की आयु में नवंबर 1674 में इंग्लैंड में निधन भी हो गया था। अगर हम उनकी प्रमुख रचनाओं की बात करें, उनके प्रमुख <clears throat> उल्लेखनीय कार्यों की बात करें, तो पहला नाम आता है अ ट्रेटिस ऑन क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन। इसके बाद है एरोपोक्सिया, फिर है आर्टिस लॉजिसी, फिर है Comus, defence of the English people against Solmosis, फिर है doctrine and discipline of divorce. इसके बाद आता है उनकी रचनाओं में the Iconoclast, history of Britain, Il Penseroso, L'Allegro, Lycidas of education, of reformation touching church discipline in England और था ऑन शेक्सपियर। आगे नंबर आता है on the fifth of November, on the morning of Christ nativity, paradise lost, paradise regained, Samson Agonistes. और इसके बाद दोस्तों और कई रचनाएँ थी जिसमें जैसे एक और आता है cry of the king's blood, और एक है the tenure of kings and magistrates. तो इस प्रकार से ये उनकी रचनाएँ हो गई और ये था john milton का संक्षिप्त जीवन परिचय और इंग्लिश लिटरेचर में उनके प्रमुख योगदान। तो मिलते हैं इसी प्रकार से कुछ अन्य कहानियों के साथ, कुछ अन्य रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching the video. जय हिंद, वंदे मातरम।